मैनपुरी से बड़ी खबर आ रही है, आपको बताते चले चुनावी रंजिश को लेकर दो पक्षों में खूनी संघर्ष देखने को मिला है। वर्तमान प्रधान सरला देवी और पत्नी स्वर्गीय चंदपाल के ऊपर लोगों ने बोल, हमला बोल दिया था। आपको बताते चले किसी तरीके से प्रधान को बचाने में कामयाब हो गए हैं लोग और आपको बता दें तीन लोग गंभीर रूप से इस पूरे मामले में घायल बताए जा रहे हैं। सूचना पर पुलिस भी पहुंच चुकी थी। घायलों को बेवर सीएचसी भिजवा दिया गया है। राकेश सिंह ठाकुर पुत्र लाल सिंह ठाकुर गंभीर रूप से घायल हैं। चिकित्सकों ने घायलों को अस्पताल से जिला अस्पताल रेफर कर दिया। चलिए मैनपुरी के बाद बात बस्ती की कर लेते हैं, जहां मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ दौरे करने पर पहुंच रहे हैं। मुख्यमंत्री योगी ने इंटीग्रेटेड कोविड कंट्रोल कमांड का निरीक्षण किया है। सीएम उसके बाद सर्किट हाउस गए थे, उसके बाद वो जिले के गांव का दौरा करेंगे। तीन बजकर दस मिनट पर पुलिस लाइन सभागार में सीएम समीक्षा बैठक भी करेंगे। बैठक में संत कबीर नगर के जिलाधिकारी और अन्य जिलाधिकारी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए जुड़ेंगे। उसके बाद सीएम मीडिया से ब्रीफिंग करेंगे और लखनऊ के लिए रवाना हो जाएंगे। खबर बुलंदशहर से आ रही है, जहां नरोरा में चौधरी चरण सिंह बैराज का 42 नंबर गेट क्षतिग्रस्त हो गया है। गंगा किनारे बसे जनपदों में अभी कुछ समय पहले ही बाढ़ आपदा की आशंका को लेकर सभी जिलों में हाई अलर्ट घोषित कर दिया गया था। हाई अलर्ट के चलते सिंचाई विभाग की कुछ भी तैयारियां नहीं है। चौधरी चरण सिंह बैराज पर वाहनों का आवागमन एक एक करके सुचारू रूप से चालू है। सिंचाई विभाग के अधिकारी मौके पर मौजूद हैं और क्षतिग्रस्त गेट की मरम्मत का कार्य युद्ध स्तर पर शुरू किया गया है। बुलंदशहर के डिबाई नरोरा का ये पूरा मामला।
घटना ये हुई है कि इनकी जो घरवाली थी और उनके आपस में कुछ मतलब ऐसी घटना चल रही थी, आपस में लड़ाई वड़ाई सी, तो ये छोड़ के आए थे आज उनको, कल भी छोड़ के आए, फिर आ गई थी।